यूपीएससी 2022 का क्वेश्चन है। बोला गया है कि इक्यानवे गुना बानवे गुना तिरानवे से निन्यानवे तक सबको गुना करिए और बारह सौ इकसठ से भाग दीजिए, तो बोलिए शेष क्या बचेगा। किसी के लिए आसान नहीं है ऐसा बनाना, इतना गुना करना भी आसान नहीं है। इसका मतलब है कि यह नंबर जरूर इन सबों में किसी न किसी से कुछ न कुछ कटेगा, जिससे हम फिर बाद में भाग आसानी से दे सकें। या हो सकता है कहीं पूरा पूरा ही कट जाए। यदि पूरा पूरा कट जाएगा तब रिमाइंडर हो जाएगा जीरो, और नहीं तो कट करके एक छोटा संख्या ऐसा आएगा जिससे भाग देना हमारे लिए आसान हो सके। तो सबसे पहले क्या खोजा जाए कि यह नंबर किससे डिविजिबल है। तो आइए पहले हम पता करते हैं कि बारह सौ इकसठ कितना से कटेगा। तो आइए शुरू करते हैं। दो से नहीं कटेगा, तीन से एक छः सात दो नौ एक दस नहीं कटेगा। अब तीन से नहीं तो अब कितना से, पाँच से। ये जानते हैं कोई भी नंबर कितना से विभाजित होगा, इसके लिए हम लोग सिर्फ और सिर्फ प्राइम नंबर से ट्राई करते हैं। तो आइए अब सात से ट्राई करिए, नहीं नहीं कटेगा, शेष एक बच जाएगा। चलिए उसके बाद हम लोग ग्यारह से ट्राई करिए, छः एक सात दो एक तीन नहीं कटेगा। तेरह से ट्राई करिए, तेरह सते तेरह नमा एक सौ सत्रह इक्यानवे, हाँ देखिए मिल गया, मिल गया। यह आपको कट रहा है तेरह से, तेरह गुना नौ एक सौ सत्रह नौ इक्यानवे तेरह सते इक्यानवे, हमको देखिए पता चल गया। तो यह नंबर आपको कट रहा है तेरह और नाइन्टी सेवन से, यानी यह जो है वह तेरह गुना संतानवे है, बारह सौ इकसठ। तो तेरह से देखिए यह कट जाएगा और संतानवे संतानवे से कट जाएगा, तो यह नंबर पूरा पूरा कट गया, पूरा पूरा कट गया तो रिमाइंडर हो जाएगा क्या चीज, जीरो। पूरा पूरा विभाजित होना कब कहा जाता है, जब नीचे में कुछ नहीं बचे, ऊपर कुछ भी बच जाए, ऊपर कुछ भी बच जाए, ऊपर जो बच रहा है वो भागफल है, कोशिएंट है। नीचे का नंबर पूरा पूरा कट जाना ही विभाजित होना कहलाता है। तो नीचे तो कुछ नहीं बचा, मतलब पूरा पूरा विभाजित हो गया, पूरा पूरा डिवाइड हो गया, पूरा पूरा डिविजिबल हो गया। तो जब कोई संख्या पूरा पूरा कट जाए तो रिमाइंडर क्या होता है, जीरो। चलिए वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक कर दीजिए, शेयर भी कर दीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद।